में सुलक्षिना पाटी हमारे न्यूट चैनेल में आपका स्वावत है बने रहिए हमारे साथ चलिए देखते हैं आज की ख़ब दिल्ली के टैग और गॉर्डन में सहीदी दिवस मनाए गया आज हमारे साथ गीता जी है जो आज हमारे शहीद भगत सिंग सद्भावना करोना वरियर अवार्ड में आई हैं और मैं चाहूंगी कि आप अपने विचार शहीद भगत सिंग जी के बारे में बताएं सहीद भगत सिंग जी एक महान योद्धा के रूप में जाने जाते हैं जिनोंने अपने शहीद होकर भारत का एक नाम गौर्वानवित किया है और इससे ज़्यादा मैं क्या कहूं एक यंग जनरेशन कोई भी मा अपने बच्चे को फांसी पर चड़ते हुए नहीं देखना चाती हर मा की ख्वाइश होती है कि वो अपने बच्चे को दूले की रूप में देखे या शादी के जोड़े में देखे एक जवान बच्चे का इस तरह से जाना और इस शहीद दिवस को हम किस रूप में सहादत के दिवस के रूप में मनाये जा रहे हैं जिसका कि हम अभिमान करें या गर्व करें ऐसे शहीद भगज सिंग को मेरा शाष्षत नमन है हिंदुस्तान जिंदाबाद जै भारत हमारे बीच में दिली महिला यूनिटी से अंजूस शर्मा जी हैं और मैं चाहूंगी कि आभी दो शब्त कहें शहीदों की चिताओं पर लगेंगे हर बरस मेले वतन पर मिटने वालों का यही नामों निशा होगा आज शहीद भगत सिंग को याद किया जा रहा है और उनको याद करते होए क्योंकि अंग्रेजों के खिलाब जो उन्होंने एक जंग शुरू की थी और उसमें वो जीते थे और एक नारा दिया था इंकलाब जिंदाबाद ये अपने बच्चों को कहानी सुनाएं बताएं और उनके जीवन से प्रेरित होकर बच्चे वैसा ही क्योंकि आज कल जो देश की सिचुएशन है ब्रश्चाचार फैल रहा है तो कही न कहीं हमने जो आजादी मांग कर ली थी जो आजादी के लिए हमने लड़ाई लड़ी थी कितनी हमने शहादते दी तो इस दिन के लिए नहीं आज का जो शहीद भगत सिंग है उसको देखना पड़ेगा कि ब्रश्चाचार को किस तरह से खतम करना है आज बहुत सारे शहीद भगत सिंग होने चाहिए और नेताओं जो की ब्रश्चाचार की शुरुवात उनी से होती है उसको आज का बहुत सिंग दूर करे और शहीद भगत सिंग को याद करते हुए मैं यही कोँगी कि हम लोग शहीद भगत सिंग बनने की भरपूर कोशिश करते हैं और करनी भी चाहिए हमने याद किया है केवल जाने के बाद घर जाने के बूले नहीं तो हम में ही शहीद भगत सिंग हो ऐसी भावना और भाव होना चाहिए जैहिन जैभारत तो ये थे कुछ लोगों के विचार शहीद भगत सिंग सत्भावना याद करोना योधा अवรण और यहां पर यह जू फंपशन में अचछे आएंजियों से और बहुत सारय नंजीयों से लोग तुझ रहें हैं बहुत हमारे मानने असेटिगंग आ रहे है समंमान पा रहे हैं और समंमान यहां पर सभी नारी शक्ति दिया जा रहा है मेरा सम्मान है कि मैं इस प्रोग्राम में आई क्योंकि भगत सिंग जी को श्रदानजली देना एक बहुत बड़ी बात है इतना बड़ा देशभक्त मैंने नहीं देखा और मैं दो लाइन आपको दूँगी उनके लिए जो मैं उनके सम्मान में उनको श्रदानजली के रूप म देशाए मृताए वीरा ते शाम पश्य अभिमानं भोमं प्रिये देश निवासिंद आया ते अंत समें अवदन सर्गं गच्छा में हैं मुदात्वं देश प्रियामे मुदात्वं देश प्रियामे कुरु सजिलं तावत नयनं नंग्धु सजिलं तावत नयनं भोमं प्रिये देश निवासिन कुरू सजलम तावत नयनम देशाए मृताए वीरा देशाम पश्य अभीमानम मैं उनको नमन करती हूं बहुत बहुत धन्यवाद आपके चैनल का जो उनको मेरे से शर्थांजरी जिलाई बहुत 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 धन्यवाद पहले तो अन्जु जी को बहुत बहुत धन्यवाद मुझे आज बुलाने के लिए और आज बहुत ही बड़ा दिन है और इस बड़े दिन पर आज मुझे अन्जु जी ने यहां इन्वाइट किया इससे बड़ा सौभाग के मेरे लिए खुश नहीं है और दूसरी चीज मैं अधमी पार्टी से मैं कचाओंगी ततीज जी आज आप अपने विचार बताएं आज आप साहीद भगेसी आज का देन बहुत बिशेश दिन है और आज के दिन जो हमारी सरकार को मनाने चाहिए अभी जो है आम आदमी पार्टी सरकार ने अगले साल से जो है इस दिन को योगों नहीं ने हमसे देश का आजाद कराया इनकी व्यस्थ ने गर निवाले नहीं थे तो जवाब ने मिलता उनको यह इसकी इनकी माँ ने अपने सहीध बेटे को 22 साल के उमर में बेटे को सहीध सेधी होता देख लिया बहुत कुर्वानी है धन्य ऐसी मां जिन्हें ऐसे बागरें प्यादा करें और हम जो है देश्वासियों को उनकी कुर्वानी को भूलने चाहिए वह मैं याद करना चाहिए जी धन्यवाद सतिष जी यह डेंटिस्ट है और इन्होंने अपनी बहुत अच्छी सेवाई दिया घर घर सेवाएं अपने इन्होंने प्रदान की हैं करोना काल में मैं चाहूंगी राजी आप दो शप्त हैं आज की प्रोग्राम के बारे में शहीद बागर सिंग जी के बारे मैं इरा हूं डॉक्टर एरा एक्चुली दिये जो प्रोग्राम है बेसिकली आप जब आप किसी के दोग्राम के लिए काम आने के बाद पता चलता है कि हमारा जो इंटर्नल पीस है वो किता सेटिस्वाइब गया है और जो शहीद बगड़ सिंग जी ने किया है वो सिर्फ अपने लिए इनी पूरे भारत के लिए किया है और आज हम जिस आजादी के साथ इधर उदर जा रह से हम अपने देश को आगे बढ़ा रहे हैं बहुत बहुत शुक्रिया आपको